हाय गाइस, मैं लेके आई हूँ आप सभी के लिए latest update. Please channel subscribe कर लेना। ले लो ले लो, सब shehnaaz के नाम पे फुटेज ले लो। shehnaaz का नाम नहीं लोगे तो कोई पूछेगा ही नहीं। हिमांशी खुराना के बाद बिग बॉस थर्टीन कंटेस्टेंट टॉप की स्टार हिमांशी खुराना के बाद अब माहिरा शर्मा बिग बॉस थर्टीन कंटेस्टेंट। भाई इन्हें भी shehnaaz के नाम पे फुटेज चाहिए। बताती हूँ कैसे आर्टिकल जो आए हैं। अब देखिए गाइज, ऐसा है ना, बिग बॉस 14, बिग बॉस 15 वाले भी सोच रहे होंगे कि काश हम भी shehnaaz वाले सीजन में होते। भले ही कोई पूछे ना पूछे, shehnaaz के नाम पे आर्टिकल छपवा के कुछ कुछ तो फुटेज मिल ही जाया करती। जैसे ही किसी का भी प्रोजेक्ट आना हो तो सबको कहीं से ना कहीं से shehnaaz याद आने लगती है। किसी को भाई कोई तारीफ कर रहा है, अब तारीफ के तो दिन चले गए क्योंकि सबको सच्चाई पता चल चुकी है इन लोगों की कि भाई क्या है, कैसे करते हैं, कि जैसे कोई प्रोजेक्ट आएगा उसके बारे में अच्छा बोलेंगे तो उस वजह से तो कोई फुटेज मिलती नहीं है। तो अब क्या है भाई, पब्लिसिटी होनी चाहिए, भले ही नेगेटिव ही क्यों ना हो। अब देखिए इन मैम का भी एक आर्टिकल आया था कि shehnaaz के पापा ने बिग बॉस थर्टीन के टाइम क्या क्या बोला था इंटरव्यू में इनके बारे में, ये वो काफ़ी लंबा सा आर्टिकल आया। पता नहीं इतने बड़े बड़े आर्टिकल्स कैसे एकदम से छप जाते हैं जब कोई प्रोजेक्ट आने वाला होता है। और इन्होंने एकदम से रिप्लाई भी कर दिया जबकि ये उन्हें फॉलो भी नहीं करती हैं। तो यहाँ पर लगता है चोरी पकड़ी गई, उसके बाद उन्हें वो ट्वीट डिलीट करना पड़ा। जी हाँ, उनका वो ट्वीट डिलीट हो गया। उसके बाद इंस्टाग्राम पे स्टोरी आई, बहुत लंबा सा पर्चा छापा उन्होंने, बहुत सारी चलिए उसमें न्यूज़ भी बन गई। अब पता नहीं जिस प्रोजेक्ट के लिए किया था, जिस गाने वाने के लिए किया था, वो रिलीज हुआ है या नहीं हुआ, हिट हुआ या नहीं, या किसी ने पूछा नहीं पूछा, चलिए जो भी है। अब बात करते हैं माहिरा मैम की। भाई इनका भी कुछ ना कुछ आने वाला है, ठीक है ना। अब इनके साथ क्या हुआ, रिपोर्टर ने इनसे पूछा कि भाई वेट गेन कर लिया है, ये जो भी था, ये पंजाबी जो एक चैनल है उसको इंटरव्यू दे रही थी, तो उसमें भाई shehnaaz का नाम कहाँ से हो गया? अगर इन्होंने वेट गेन किया है और किसी रिपोर्टर ने इनसे कुछ पूछ लिया तो उसमें भाई shehnaaz का नाम कहाँ से आ गया? अब देखिए कहाँ से कहाँ लिंक करते हैं। Mahira Sharma gets fat shamed at media event, Shehnaaz Gill fans remind her of Bigg Boss thirteen and say अपनी फिगर का बड़ा गुरूर था। भाई किसने कहा? किसी ने भी नहीं कहा। फैंस तो चुप बैठे हैं जान के, उन्हें पता है कि आर्टिकल छपने हैं। फिर न्यूज़ तो हमने भी पढ़ी कि भाई ऐसा ऐसा बोल दिया रिपोर्टर ने, हमने भी आप लोगों को दी, वीडियो बनाई, लेकिन हमें तो कहीं से नहीं लगा कि भाई shehnaaz के फैंस कुछ कह रहे हैं। वो तो इनफैक्ट कह रहे हैं कि भाई चुप रहिए, ठीक है, अच्छी बात नहीं है किसी को बॉडी शेम करना। फिर ये shehnaaz के फैंस पे क्यों बिल फाड़ देते हो जब कहीं से कुछ नहीं मिलता ना? shehnaaz से तो फुटेज ले लेते हैं लोग, उनके फैंस से भी ले रहे हैं, भाई क्या ही करें। एक बात और गाइस, मैंने कुछ नहीं कहा, जो भी बातें बताई ये बातें सब फैंस ही डिस्कस कर रहे हैं सोशल मीडिया पर। जैसे कि इन्होंने आर्टिकल छाप दिया कि भाई फैंस ऐसा कह रहे हैं, ऐसी मैं बता रही हूँ फैंस ऐसा डिस्कस कर रहे हैं, मैंने कुछ नहीं कहा, ठीक है ना। आप लोगों का क्या कहना है आप कमेंट करके बताइए और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.